खबर अतलाम से है जहां जैपूर ब्लास्ट की साजिश रचने के मामले में एनाईये ने फरार फिरूस खान के पोस्टर चौराहों पर चस्पा किये हैं पाँच लाग का इनाम भी इस पर घोशिद किया गया है आपको बता दे कि 28 मार्च 2022 को राजिस्थान के निंबा हेडा के पास शेकिंग के दौरान विस्पोटर पकड़े गए थे और अब तक इस मामले में कुल 6 आरोपी गिरफता किये गए हैं जैपुर ब्लाष्ट की साजिश रचने वाले बदमाशों में से फरार एक आतंकी फिरोश खान का जो पोस्टर है वो एनाइये ने अब शेहर के कई प्रमुक्ष चवराहों पर चस्पा किया है यह वो पोस्टर है जो की धानमंडी शेत्र में लगाया गया है 22 मार्च 2022 को इस पूरे मामले का कुलाता हुआ था जब निंबा हेडा के पास चाकिंग के दौरान तीन आतंकियों से बड़े पैमाने पर विसफोटक पकड़ाए था इस पूरे मामले में मास्टर माइन इमरान सहित 6 आरोपियों की ग्रफतारी हो चुकी है जब कि फिरोश जो कि रतलाम के आनन कॉनली शेतर का रहने वाला है अब तक के फरार है जिसकी ग्रफतारी के लिए लगातार निये छापा मार कारवाई कर रही है पांच लाग का इनाम भी इसके उपर घोचित किया है और अब जो है निये ने चश्पा करके यहां पोस्टर लोगों से अप पता बताएगा उसकी पहचान भी गुपत रखी जाएगी साथ ही साथ हुसे पांच लाग का इनाम भी दिया जाएगा सुधीर जैन न्यूज 18 रतलाम